हाय गाईज, पिंपल्स जब हम नाइट में स्लीब करने जाते हैं तो फैस पर कोई पिमिल्स गोर नहीं हुआ रहता है लेकिन जब हम मौरिनिंग में वैक आप होके उठते हैं तो सड़नली देखते हैं कि यहां पिंपल्स यहां पिंपल्स ग्रॉ होगे हैं oily skin और dry skin skin two types के होते हैं तो oily skin में rather than compression dry skin के pimples grow होने के chances ज्यादा होते हैं सेबा Swiss gland जो की naturally oil produce करता है और हमारे face की skin पर कुछ dead cells आ जाते हैं इस cells वहाँ पर fulfill enough oxygen की supply chain ना हो पाना या blood circulation प्रॉपर वे में ना होना वाट सा ओर रिजन होता है या जो कोई extremely level में smoking करता है उस रिजन से भी कुछ cells dead हो जाते हैं follicle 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 मतलब यह चोटे चोटे च्छिद्र होते हैं skin पर जहां से hair grow करता है या फिर grow होते हैं वह open और close open और close होते हैं तो जब वह open होते हैं तो वहाँ पर over oily release हो जाता है और dead cells accumulate हो जाता है वहाँ पर और इसके what so ever region होते हैं कि या हम ऐसा कुछ diet consume करते हैं कि जिससे oil ज्यादा ग्लीज होता है या इसके लाब एक का ग्रीजन होता है कि Puberty age में hormones unbalancing disbalancing होता है यह किसी भी होता है rather than ज्यादा कैसे सी Puberty age में होता है जो skin पर जो follicle चिद्र को block हो जाता है जो ओवर ग्लीज ऑईल या फिडेड़ इसकें से वहाँ पर बेक्टरिया affected कर देता है जो कि pimples निकलाते हैं या या पिंपल्स में convert हो जाता है वाइड हेड ब्लेक हेड ऐसा उसको बोलते हैं जो डिसीज होते हैं वो टम्मी से होते हैं मिंस पेट से होता है या तो डिसीज होने के या पिंपल्स होने के उसकता है हमें को डिसीज हुआ या कहीं हुआ तो हमने किसी मेडिशिन को लिया उस मेडिशिन के एपक्ट से वो डिसीज हो गया लिकिन उसे कुछ साइड एफेक्ट भी आते हैं जिससे पींपल्स के गिजन हो सकता है स्किन केर प्रोड़क्ट डाइगनोसिस वाट्सवर रिजन यदि आपके स्किन पर ज्यादा ही पिंपल्स ग्रू आउट हो आए हैं तो आपको डर्मेटोलोजी से कंसल्ट करना चाहिए या फिर एक दो है या फिर वह बीच बीच में एक दो निकलते रहता है तो आपको मॉर् करते हैं तो पिंपल्स ग्रू होने के चांसे कम होते हैं और कुछ एक्सरसाइज हैं जो की ऑक्सिजन लेवल की सप्लाइचेन प्रोपोर में होगी और ब्लड सर्कुलेशन ठीक रहेगा कि जो को आप कंटिन्यू डे वाइस डे फोलो कर सकते हैं कुछ सम टाइम में देना प कुछ बना रहा है माउथ में आप जितना टाइम पर एयर को फोल्ड कर सकते हैं 10 सेकेंड 20 सेकेंड ऐस पर यो कैपिविल्टी तो इसे से आपको कुछ टाइम करना है और सकेंड है कि इसी बेलून पोज में यह आपको एयर भर करके आपको चिक को मुमेंट करना है लाइक दिस थार चिजे हैं कि आपको माउथ में स्ट्रेच करना है लाइक दिस जैसे अब इसको आप फास्ट ली करेंगे तो आपको एक ब्रिथ ले करेंगे ब्रिथ कर दोल करेंगे आपको उपर किते हो देखना है इसे से आपको कुछ टाइम करना है और इसी में आप एक एक अडिशनल इंक्लूट कर सकते हैं यह आपको ब्रिथ ले के पोच करेंगे ऊपर देख करेंगे आपको मुमेंटम करना है मौत को लाइक दिस बसे तो एकसर साइज बहुत सारे हैं लेकिन यह कुछ एकसर साइज है जो और इटलिस्ट आप कपाण भात ही कर सकते हैं 5-10 मिनिट हाँ किपा प्लेटी टाम जाओ हिसके टूाओ को यह जढा है मैं झाथ खर साइख टोगيل जड्यार जाः आपर बहीं कर सकते हैं फड़ से सम्वाorg